Hello everyone, I am Riddhi, watching Sky is the Limit. So आज की वीडियो में बेसिकली हम बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे जो आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट। अगर आप जेनपा के स्टूडेंट है, अगर आप डब्ल्यू बी जे ई के स्टूडेंट है, अगर आप जे ई के स्टूडेंट है, किसी भी तरह का स्टूडेंट है, अगर आप हो सकता है नीट देंगे, मेडिकल स्टूडेंट है, तो किसी भी तरह का स्टूडेंट है, आपको एग्जाम देना ही है। तो एग्जाम कैसे देना है, कैसे आपको फियरलेसली एग्जाम देना है, कैसे आपको एग्जाम के टाइम फियरलेस रहना है और कैसे आपका एग्जाम का जो स्ट्रेस है वो रिमूव करना है, तो ये जानना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो को अंत तक पूरा देखते रहिए, आज आपका हर एक डाउट क्लियर कर देंगे। आप एग्जाम से पहले आप कॉन्फिडेंटली एग्जाम देंगे, ये मेरा वादा है। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। ये वीडियो के एक्चुअली मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक है डूज और एक है डोंट्स। तो पहले चलिए डूज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, फिर आपके साथ डोंट्स के बारे में डिस्कस कर लेंगे। तो डूज क्या क्या है, डूज बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। सबसे number one point, sleep properly before exam, क्योंकि स्लीप बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ठीक से ना सोए ना तो आप एग्जाम ठीक से नहीं दे पाएंगे, ये एक फैक्ट है। अगर आप ठीक से ना सोए तो आपके अंदर बहुत स्ट्रेस रहेगा, बहुत कुछ सोचेंगे आप, एग्जाम फ्री माइंड में आप दे दे ही नहीं सकते। ये मेरा एकदम कन्फर्मली आप लिख लीजिए। अगर आप डीप स्लीप ना ले एग्जाम से पहले तो आपका मतलब ब्रेन जो है वो फ्रेश मूड में नहीं रहेगा। तो एग्जाम से पहले अपना ब्रेन को फ्रेश रखना है, इसलिए क्या करना है, डीप स्लीप बहुत इंपॉर्टेंट है। कम से कम छः घंटे का रात को डीप स्लीप आपका बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम से पहले। तो ये नंबर वन पॉइंट है। नंबर टू पॉइंट क्या है, आप पढ़िए, बहुत पढ़िए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर तीन घंटे से ज़्यादा कॉन्टिन्यूअस नहीं पढ़िए। सबसे ज़्यादा तीन घंटा पढ़िए। तीन घंटा पढ़ लेने के बाद आपको दस या पंद्रह मिनट का ब्रेक लेना है, क्योंकि मैंने बहुत सारे वीडियो में पहले भी बोला है कि हम लोगों का जो ब्रेन होता है उसका जो स्टेबल पॉइंट होता है, मतलब हाईएस्ट पॉइंट होता है कि इतना टाइम तक आप ठीक से पढ़ पाएंगे, तो वो हाईएस्ट पॉइंट होता है आपका तीन घंटा। तीन घंटे से ज़्यादा अगर आप पढ़े तो आपका ब्रेन कुछ ले नहीं पाएगा, जब आप पढ़ेंगे वो पूरा वेस्ट होगा। तो इसलिए बोल रहे हैं तीन घंटा पढ़िए कॉन्टिन्यूस। फिर तीन घंटा हो जाने के बाद क्या करना है आपको, तीन घंटा हो जाने के बाद आपको पंद्रह मिनट या दस मिनट रेस्ट लेना है, तो आपका ब्रेन जो है फिर से ठीक से काम करने लगेगा। यह है number two point. Number three point क्या है, नंबर थ्री पॉइंट है आप डेली पढ़िए, डेली तीन से चार घंटा मिनिमम पढ़िए, एकदम कन्फर्मली पढ़िए। तो क्या होगा, आपके एग्जाम से पहले उतना स्ट्रेस नहीं रहेगा। बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, पूरा ईयर जो है पूरा उतना नहीं पढ़ते, पर एग्जाम से पहले बहुत पढ़ते हैं, इसलिए हम लोगों का स्ट्रेस जो है उतना बढ़ता है। तो स्ट्रेस रिलीज करने के लिए, एग्जाम का स्ट्रेस रिलीज करने के लिए क्या करना है आपको, डेली तीन से चार घंटा पढ़ना है, ताकि आपका सिलेबस मतलब पूरा हो जाए। तो आपको एग्जाम से पहले सिर्फ एक बार देखना हो, उतना पढ़ना ना पड़े। जितना आप ज्यादा पढ़ेंगे एग्जाम के टाइम, जितना आप दिमाग में ज्यादा घुसाएंगे, उतना आपका स्ट्रेस बढ़ेगा, उतना आपको लगेगा मेरा दिमाग में प्रेशर बढ़ रहा है। इसलिए बोल रहे हैं पूरा ईयर थोड़ा थोड़ा करके पढ़ते रहिए, तो एग्जाम से पहले आपको क्या होगा, स्ट्रेस थोड़ा कम रहेगा। डेली का पढ़ाई डेली करिए। तो चलिए नंबर फोर पॉइंट का डिस्कशन कर लेते हैं। नंबर थ्री हो गया, नंबर फोर नंबर फोर ये है कि आपको एग्जाम से पहले बिल्कुल नहीं डरना है। अगर डरेंगे तो एग्जाम आप गलती करेंगे ही करेंगे। इसलिए अगर आप ठीक से पढ़े हैं, आपके अंदर वो कॉन्फिडेंट है कि हाँ मैं एकदम अच्छे से पढ़ा हूँ, मुझे कोई फिक्र नहीं है, तो एकदम फियरलेसली एग्जाम दीजिए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चौथा पॉइंट क्या है, बी कॉन्फिडेंट।
When आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको बी कॉन्फिडेंट रहना ही है। बी कॉन्फिडेंट अगर ना रहे, अगर आप कॉन्फिडेंस आपके अंदर ना रहा, अगर लैक ऑफ कॉन्फिडेंस हुआ तो आप एग्जाम में गलती करेंगे ही करेंगे। तो अपने अंदर यकीन रखिए। अगर आप अपने अंदर ही यकीन ना रखेंगे तो आपका एग्जाम अच्छा नहीं हो सकता। इसलिए अपने अंदर यकीन रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको अपने अंदर यकीन रखना है। तो ये था नंबर फोर। तो ये हो गया मेरा चारों डूज। तो चलिए अब डोंट्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। डोंट्स और भी इंपॉर्टेंट है। डूज जो मैंने आपको करने के लिए बोला उससे अच्छा डोंट्स, जो डोंट्स मैं अभी बोलने वाला हूँ वो और भी इंपॉर्टेंट है, उसको और भी ध्यान से सुनिए। तो मैंने यहाँ पे लिख के रखा है, आपको एक एक करके बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला डोंट आपको क्या है, don't waste time. मतलब आप पूरा साल जो आप एंजॉय कर रहे हैं, हम लोग क्या करते हैं पूरा साल एंजॉय करते हैं, लास्ट में पढ़ते हैं। जो मैंने पहले भी बोला आपको कि पूरा साल थोड़ा थोड़ा करके पढ़ना है, ना सिर्फ पढ़ना है, आपको स्मार्ट स्टडी करना है। स्मार्ट स्टडी क्या है मैं आपको आज बता देता हूँ। स्मार्ट स्टडी ये है कि आप तीन घंटा का काम एक घंटा में कर ले। आप जो पढ़ाई पाँच घंटा में कर रहे हैं उसको आप दो घंटा में कर ले। कम पढ़े कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर बहुत सारा काम आपका हो जाए ऐसे पढ़िए, समझ के पढ़िए, कुछ रट्टा मत मारिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Don't waste your time. आपका टाइम स्टडी में लगाइए, समझने में लगाइए, रट्टा मत मारिए। ये आपका हो गया पहला don't. Second don't क्या है? सेकंड don't आपका जो है, don't study too much before exam. आप एग्जाम से पहले बहुत मत पढ़िए। अगर आप एग्जाम से पहले बहुत पढ़ने लगे ना तो आपका क्या होगा, दिमाग में बहुत प्रेशर आएगा। आपको क्या करना है, एग्जाम से पहले तीन या चार घंटा या मैक्सिमम पाँच या छः घंटा आपको पढ़ना है। बाकी टाइम थोड़ा बहुत आपके दूसरों के साथ हल्का फुल्का बात करना है, ज़्यादा नहीं, हल्का फुल्का बात करना है, थोड़ा गेम खेलना है कुछ। अगर मतलब आप आउटडोर गेम का बात कर रहे हैं, इंडोर गेम का बात नहीं कर रहे, आप पबजी खेलने लगे वो नहीं है, आउटडोर कुछ गेम खेले, आपका दिमाग फ्रेश होगा। तो दिमाग में एनी how आपको फ्रेश रखना है ताकि कल आप जो एग्जाम देने वाले हैं वो बहुत अच्छे से हो। तो दिमाग को फ्रेश रखिए, कम पढ़िए और ज़्यादा सोइए, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये हो गया दूसरा don't, don't study too much before exam. तो चलिए अब तीसरे का बात कर लेते हैं, don't think too much before exam. हम लोग क्या करते हैं, एग्जाम जब देने जाते हैं ना, एग्जाम के बारे में बहुत सोचते हैं कि क्या होगा, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, ये फॉर्मूला क्या था, वो फॉर्मूला क्या था, इसका ए प्लस बी था या ए माइनस बी था। ऐसा हमको पता है, आपको साथ भी होता है, पर ऐसा हम लोगों को बिल्कुल नहीं करना। अगर आप ठीक से पढ़े हैं तो आपको कॉन्फिडेंट रहना है। अगर आप बार बार एक ही फॉर्मूला सोचते रहे ना तो क्या होगा, आपके अंदर कॉन्फ्यूजन और बढ़ेगा। इसलिए कॉन्फिडेंट रखिए, एग्जाम से पहले एकदम चिल रहिए। जितना आप सोचेंगे उतना आप फॉर्मूला वगैरह भूलते रहेंगे। तो फॉर्मूला याद रखने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है, जब पढ़ रहे हैं आप एकदम ध्यान से पढ़िए, उसको दो तीन बार लिख लीजिए, दिमाग में आपका अच्छे से घुस जाएगा। उसको बार बार रट्टा मत मारिए, जितना आप रट्टा मारेंगे ना उतना आप भूल जाएंगे। और एग्जाम से पहले तो बिल्कुल नहीं, एग्जाम से पहले वो सब बिल्कुल नहीं सोचना, एकदम चिल्ड माइंड में आपको बैठना है। जब पेपर मिलेगा आपको सब याद रहेगा, ये मेरा वादा है। आप करके देखिए, आपको जरूर अच्छा रिजल्ट आएगा। तो यही था आज का वीडियो, कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और दोस्तों से शेयर करना तो बनता ही है। मुझे चाहे तो आप इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ मैंने इंस्टाग्राम आईडी दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर मुझे आप इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। और जो जो मेरे चैनल पे अभी नया देख रहे हैं, नया सब्सक्राइबर्स है, तो उनके लिए भी बोल रहा हूँ welcome मेरे फैमिली में। मेरा वन पॉइंट सिक्स के हो गया, आपके लिए बहुत thank you. और ये भी बोलना चाहूँगा, अगर नया कोई मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके वो जो नीचे रेड बटन है उसको ग्रे कर देना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।